हलो स्टुडेंट्स वेलकम टो इंग्लिश ओनलाइन तो आज हम करेंगे 9th क्लास की बुक विहाइव के 2nd चैप्टर दे साउंड अफ म्यूजिक के 2nd पार्ट को जिसका टाइटल है दे शैनाई आफ बिस्मिल्ला खान तो यह लेसन पढ़ने से पहले हम यह कुछ लाइनों को पढ़ लेते हैं आप शैनाई के बारे में सोचें फिसी की शादी के बारे में करेंगे या फिर सिमलर ओकेजन या फंक्शन के बारे में कलपना करेंगे और जो नेक्स फिंग आप इमेजन करेंगे वो उस्ताद बिस्मिल्ला खान को करेंगे जो शैनाई के उस्ताद थे उनको यह इंस्टूमेंट प्ले करते हुए आप कलपना करेंगे तो अब हम इस लेसन को पढ़ते हैं एम्परर ओरंग जेब बैंड दा प्लेंग ऑफ ए म्यूजिकल इंस्टूमेंट काल्ड पुंगी इन दा रोयल रेजिदेंस फोर इट हैड श्रिल अनप्लेजन्ट साउंड जो एम्परर ओरंग जेब थे उन्होंने बैं लगा दिया एक म्यूजिकल इंस्टूमेंट जिसका नाम पुंगी था उसे प्ले करने से रोयल रेजिदेंस में और वो बैंड क्यों लगा दिया क्योंकि इसकी जो आवाज थी वो बहुत ही लाउड थी और अनप्लेजन्ट थी पुंगी बिकेम दा जेनरिक नेम फोर रीडिड नॉजमेकर और जो पुंगी था वो एक जेनरिक नेम बन गया रीडिड नॉजमेकर के लिए तो read it क्या होता है, read it wind instrument होते हैं which have reads like the flute, उसके अंदर reads लगी होती है जैसे कि flute होती है, few had thought it would one day be revived, मतलब ये दुबारा से popular हो जाएगी और ये दुबारा use में आ जाएगी, अब barber of a family of professional musicians who had access to the royal palace decided to improve the tonal quality of the pungi, एक barber जो किस से belong करता था, एक professional musicians की family से belong करता था और जिसकी access, जिसकी पहुँच कहां तक थी, जो royal palace था, जो शाही खानदान का महल था, उसकी जो पहुँच थी, वहां तक थी, royal palace थी, उसने फैसला लिया कि वो improve करेगा tonal quality, tonal quality means उसके sound की जो quality है, pungi की उसको वो क्या करेगा improve करेगा, he chose a pipe with a natural hollow stem that was longer and broader than the pungi, उसने एक pipe को चुना, जो अंदर से natural तरीके से hollow था, खोखला था, और जो pungi से जादा longer और broader था, मतलब वो long था, और broad थोड़ा चोड़ा भी जादा था, and made seven holes on the body of the pipe, और उस barber ने seven hole कर दिये, उस pipe की body पर, when he played on it, closing and opening some of these holes, जब उसने इसको play किया, बंद करके और खोल कर इसके कुछ holes को, तो soft and melodious sounds were produced, उससे soft और मधूर और मीठी आवाज निकली, he played the instrument before the royalty, and everyone was impressed, उसने इस instrument को play किया, royalty के सामने, मतलब जो royal family थी, उसके सामने, राजा का दरबार था, वहाँ पर उसने play किया, और हर कोई वहाँ पर impressed हो गया, the instrument so different from the pungi had to be given a new name, वो instrument बिलकुल different था, अलग था, पungi से इसलिए उसे कोई नया नाम दिया जाना था, as the story goes, जैसे की story कहती है, since it was first played in the shah's chamber, इसे first time play किया गया था, शहा के chamber में, शहा के room में, and was played by a nai, और उसको किस ने play किया था, एक nai ने, बारबर ने, the instrument was named the shah nai, और instrument का नाम रख दिया गया, shah nai, shah nai, तो जो पungi होती थी students, वो इस तरीके की होती थी, और उसकी जो sound थी, वो कैसी होती थी, shrill and unpleasant, लेकिन बात में, जब इसे revive कर दिया गया, तो ये shah nai बन गई, इस तरीके से, और इसकी जो sound थी, वो बहुती melodious थी, the sound of shah nai, begin to be considered auspicious, जो sound थी शah nai की, उसे considered किया जाने लगा, माना जाने लगा auspicious, उन्हें शुब माना जाने लगा, auspicious हम किसको कहते हैं, जो हमारे लिए good fortune लेकर आती है, कोई भी चीज, अच्छा भागया लेकर आती है, हमारे लिए शुब होती है, और यही रीजन है, कि इसको अभी भी प्ले किया जाता है, मंदिरों में, टेंपल्स में, और एक indispensable, indispensable हम किसे कहते हैं, without which a piece of work cannot be done, जिसके बिना कोई काम नहीं किया जा सकता, तो यह एक indispensable component, part बन गया, किसी भी नोर्थ इंडियन वेडिंग का, तो शेहनाई एक जरूरी हिस्सा बन गया है, किसी भी नोर्थ इंडियन वेडिंग का, In the past, the शेहनाई was part of the nobath, or traditional ensemble, of nine instruments found at royal courts, past में क्या होता था, जो शेहनाई थी, वो एक part होती थी नोबत का, नोबत क्या होता है, नो instrument होते हैं, जिनका एक group होता है, और उस group को हम ensemble बोलते हैं, तो वो राजा के दर्बार में, जो royal court होता था, वहाँ पे नो instrument होते थे, जो play किया जाते थे, और उन nine instrument में से एक शेहनाई होती थी, तिल recently, it was used only in temples and wedding, अभी recently, थोड़े time पहले तक ये use की जाती थी शेहनाई, temples में और weddings में, शादियों में और मंदिरों में use की जाती थी, The credit for bringing this instrument on to the classical stage goes to Ustaz Bismillah Khan, लेकिन जो credit है, इस instrument को classical stage पर लाने का, Ustaz Bismillah Khan को जाता है, वही थे जो इस instrument को classical stage पर लेकर आये थे, As a five year old, बिसमिला Khan played Gilly Danda near a pond in the ancient estate of Dumrao in Bihar, जब वह five year old थे बिसमिला Khan, वह गिली डंडा खेला करते थे एक तालाब के पास, जो एक पुराना estate था डुम्राओ का, और कहां पर था बिहार में, He would regularly go to the nearby बिहारी जी temple to sing the भोजपुरी चैता, वह regularly जाते थे बिहारी जी के टेंपल में, जो पास में ही था, और वहां पर एक भोजपुरी चैता गाया करते थे। चैता एक तरीके का classical song होता है, मतलब भजन टाइप होता है, जो मंदिरों में गाया जाता है, at the end of which he would earn a big laddo, weighing 1.25 kg, a price given by the local maharaja, जब उस चैता का भोजपुरी song का end होता था, तो उनको एक laddo, एक price के रूप में दिया जाता था, उस laddo का वजण कितना होता था, 1.25 kg, और वो एक local maharaja के द्वारा दिया जाता था, ये 80 साल पहले हुआ था, और वो जो चोटा सा लड़का था, वो बहुत ही आगे निकल गया, इतना आगे निकल गया, कि उन्होंने क्या earn कर लिया, highest civilian award in India, इंडिया में highest civilian award उन्हें मिला, और वो क्या था, दा भारत रतना, उन्हें भारत रतना दिया गया, born on 21 March 1916, बिस्मिल्ला belongs to a well-known family of musicians from Bihar, जो बिस्मिल्ला खां थे, वो 21 March 1960 को born हुए थे, पैदा हुए थे, और वो एक बहुती famous musician family से संबन्द रखते हैं, जो बिहार से है, इस grandfather रसूल बख्ष खान, वास्दा शेहनाई नवाज of भोजपुर किंग्स कोर्ट, उनके जो grandfather थे, जिनका नाम रसूल बख्ष खान था, वो शेहनाई नवाज थे, कहां के भोजपुर किंग्स कोर्ट के, शेहनाई नवाज मतलब वो भोजपुर किंग के दरबार में, कोर्ट में शेहनाई बजाया करते थे, शेहनाई को प्ले किया करते थे, जो उनके फादर थे, पैगंबर बख्ष और उनके जितने भी पैटरनल एंसेस्टर थे, पैटरनल क्या होते हैं, जो father की तरफ से होते हैं, उन्हें हम पैटरनल कहते हैं, और जो mother की तरफ से होते हैं, उन्हें हम मैटरनल कहते हैं, तो उनके जो paternal ancestors थे, मतलब father की तरफ से जो पूर्वस थे, ancestors थे, वो बहुत ही great शहनाई players थे. The young boy took to music early in life. वो young boy, बिस्मिल्ला खां, उन्होंने शुरू कर दिया music को सीखना अपनी life में बहुत जल्दी शुरू कर दिया. At the age of three, when his mother took him to his maternal uncle's house in Banaras, बिस्मिल्ला खां was fascinated watching his uncle practice the शेहनाई. जब बिस्मिल्ला खां की age तीन साल की थी, तो उनकी मदर उन्हें उनके maternal uncle के पास ले गई. Maternal uncle मीस जो उसके मामा थे, उनके पास उनको ले गई. उनका घर कहां पे था? बनारस में. बिस्मिल्ला खां बहुत ही fascinated हो गए, बहुत ही attracted हो गए, अपने अंकल को देखकर practice करते हुए शेहनाई की. किस के लिए शेहनाई को play करने के लिए वो employed थे? मतलब वहाँ पर वो शेहनाई बजाया करते थे विश्नु temple में. अली बख्ष वोड़ प्ले दा शेहनाई एंड बिस्मिल्ला वोड़ सिट captivated for hours on end. अली बख्ष शेहनाई को play किया करते थे और जो बिस्मिल्ला खां थे वो बैठ जाते थे वहाँ पर captivated होकर. मतलब spell bound होकर, मंत्र मुख दोकर वहाँ पर बैठ जाते थे कई घंटों तक on end. मतलब for a very long time without stopping. वहाँ पर बैठे रहते थे बिना रुके हुए, वहाँ पर सुनते रहते थे अपने अंकल को शेहनाई को play करते हुए. Slowly, he started getting lessons in playing the instrument and would sit practicing throughout the day. Slowly, धीरे-धीरे उन्होंने भी शुरू कर दिया lesson लेना, शेहनाई को play करने में, इस instrument को play करने में और बैठे रहते थे, practice करते हुए, पूरा-पूरा दिन बैठे रहते थे. For years to come, the temple of Balaji and Mangla Maya and the banks of the Ganga became the young apprentice's favorite haunts where he could practice in solitude. कई सालों तक जो आने वाले years थे, जो temple था Balaji का और Mangla Maya का और जो Ganga किनारे थे, मतलब banks of the Ganga थे, वो उस young apprentice के, उस trainee के, जो सीख रहा था, बिस्मिल्ला खा, उसके favorite haunts बन गए. Haunts क्या होता है, जो favorite place होते हैं, वो बन गए तीन, कौन से बन गए? Balaji का temple, Mangla Maya का और banks of the Ganga, ऐसी जगा बन गई जहां पे वो बार बार जाते थे और जहां पे वो practice करते थे solitude में, अकेले पन में practice करते थे. The flowing waters of the Ganga inspired him to improvise and invent ragas that were earlier considered to be beyond the range of the shahnai. जो बहता हुआ पानी था, Ganga का, वो उन्हें प्रेणना देता था, inspire करता था, improvise करने के लिए और invent करने के लिए. नया विश्कार करने में और खुद से improvise करने में, सुधार करने में रागास को, उन रागास को जो पहले क्या माने जाते थे, कि वो किस से परे हैं, शहनाई की range से परे हैं. शहनाई से जिन राग को प्ले नहीं किया जा सकता था, उन्होंने वो राग भी प्ले करना शुरू कर दिया. At the age of 14, बिस्मिल्ला accompanied his uncle to ilabad music conference. जब बिस्मिल्ला खान की age 14 year थी, तो उन्होंने accompany किया. वो साथ में गए अपने अंकल के और कहां गए ilabad music conference में. At the end of his recital, उस्ताद फयाज खान patted the young boys back and said, work hard and you shall make it. जब end हुआ उस recital का, उस program का, तो उस्ताद फयाज खान ने थपथपाया बिस्मिल्ला खान की पीट को और कहा, मेनत करो और तुम सफल हो जाओगे, तुम सीख जाओगे, तुम्हें success मिल जाएगी. जब ओपनिंग हुई आल इंडिया रेडियो की लखनोव में, 1938 को तब बिस्मिल्ला खान को एक बहुत बड़ा ब्रेक मिल गया. जल्दी ही उन्हें अकसर सुना जाता था शेहनाई को प्ले करते हुए रेडियो पर. जब इंडिया को इंडिपेंडेंस मिली, आजादी मिली, 15 अगस्ट 1947 को जो बिस्मिल्ला खान थे, वो फर्स इंडियन थे कि उन्होंने ग्रीट किया, स्वागत किया, नेशन का, देश का अपनी शेहनाई के साथ. उन्होंने अपने दिल को उडेल दिया, एक राग कफी में जो रेड फोट से उन्होंने गाया, ओडियन्स के सामने और वो ओडियन्स जिसमें महात्मा गांधी भी थे और पंडित जवालाल नहरू भी थे, who later gave his famous Trist with Destiny speech. जवालाल नहरू जिनोंने बाद में अपनी famous speech दी, Trist with Destiny. बिस्मिल्ला खान has given many memorable performances both in India and abroad. बिस्मिल्ला खाने बहुत ही memorable performances दी हैं इंडिया में भी और विदेश में भी, abroad में भी. His first trip abroad was to Afghanistan, where King Jahir Shah was so taken in by the mastrobe that he gifted him priceless Persian carpet and other souvenirs. उनकी जो पहली trip थी, abroad, विदेश में वो अफगानिस्तान में थी, जहां के King Jahir Shah इतना attract हो गए, इतना charmd हो गए, इतने spellbound हो गए, उस्ताद बिस्मिल्ला खान की शहनाई को सुनकर कि उन्होंने gift कर दिया, उनको एक बहुत ही कीमती Persian carpet gift कर दिया, और भी कई souvenirs दिये. सुविनियर समकिन को बोलते हैं, things given in memory of a place, person or event, वो चीजें जो याद के रूप में दी जाती हैं, किसी place के, person के, या किसी event के, मतलब वो अफगानिस्तान गए थे, तो उसकी याद में, कि आप अफगानिस्तान आये थे, हमारी एक याद लेकर जाईए, तो उन्होंने उनको Persian Carpets दे दिये, the king of Afghanistan was not the only one to be fascinated with Bismillah's music, जो king थे, अफगानिस्तान के, वो एक लोते नहीं थे, अकेले नहीं थे, जो fascinated हुए थे, जो attract हुए थे, बिस्मिल्ला के music के साथ, film director Vijay Bhatt was so impressed after hearing Bismillah play at festival, that he named a film, जो film director Vijay Bhatt थे, वो इतने impressed हो गए थे, सुनने के बाद, बिस्मिल्ला खां को play करते हुए, एक festival पर शहनाई play करते हुए, कि उन्होंने नाम रख दिया एक film का, और उस film का नाम था, गूंज उठी, शहनाई, the film was a hit, जो film थी बहुत hit रही, and one of बिस्मिल्ला खां's composition, और एक composition, जो गाना था, बिस्मिल्ला खां का, दिल का खिलोना हाई टूट गया, turned out to be a nationwide chartbuster, वो जो गाना था, वो क्या निकला, nationwide chartbuster निकला, chartbuster हम किसे बोलते हैं, जो record को break कर दे, उस गाने ने काफी records को break कर दिया, Despite this huge success in the celluloid world, बिस्मिल्ला खां's ventures in film music were limited to two, इतनी सफलता मिलने के बावजूद, इस filmी दुनिया में, celluloid हम किसको बोलते हैं, old fashion में filmों को refer करते हैं, Film के word में इतनी success मिलने के बावजूद भी, बिस्मिल्ला खां का जो venture था, film music में, जो उनकी involvement थी, सिर्फ दो music तक ही limited थी, विजे भट्स, गून जुटी शेहनाई, एंड विक्रम शरी निवास, कनड़ा venture, सनाधी अपनना, उनका जो music था, दो फिल्मों तक ही limited था, एक फिल अपनना, I just can't come to terms with the artificiality and glamour of the film word, he says with emphasis, तो बिस्मिल्ला खां क्या कहते हैं, कि मेरी शायद बनती ही नहीं, इस artificial word के साथ, और glamour वाले word के साथ, जो फिल्मों का word है, वो glamour वाला, और एक artificial word है, मेरी शायद उसके साथ नहीं बनती, वो ये बात जोर देकर कहते हैं, Awards and recognition came thick and fast, जो awards थे और जो recognition थी, पहचान थी, वो बहुत ज़्यादा मिली और great number में मिली बिस्मिल्ला खां को, thick and fast हम बोलते हैं, rapid और great number में मिलना, उनको बहुत ज़्यादा पहचान और awards मिले, बिस्मिल्ला खान became the first Indian to be invited to perform at the prestigious Lincoln Center Hall in the United States of America, जो बिस्मिल्ला खान थे वो पहले Indian बने क्योंने invite किया गया perform करने के लिए एक बहुत ही prestigious, बहुत ही famous Lincoln Center Hall में, जो United States of America में है, he also took part in the world exposition in Montreal in Cairns, art festival and in the Osaka trade fair, उन्होंने हिस्सा लिया, world exposition in Montreal में भी और एक art festival में, जो Cairns में हुआ, और Osaka trade fair में भी उन्होंने हिस्सा लिया, So well known did he become internationally that an auditorium in Tehran was named after him, ताहर मुसिकी उस्ताद बिस्मिल्ला खान. इतने वो internationally famous हो गए कि एक auditorium Tehran में उनके नाम पर रख दिया गया, और उस auditorium का नाम रखा गया, ताहर मुसिकी उस्ताद बिस्मिल्ला खान. National awards like the Padma Shri, the Padma Bhushan and the Padma Vibhushan were conferred on him, जो national awards थे जैसे कि Padma Shri, Padma Bhushan और Padma Vibhushan उन्हें दिये गए. Confer का मिनिंग होता है जो award या degree किसी को दी जाती है, तो उन्हें ही award दिये गए. In 2001, Ustad Bismillah Khan was awarded India's highest civilian award, the Bharat Ratna. 2001 में Ustad Bismillah Khan को India का highest civilian award जो होता है, वो दिया गया, the Bharat Ratna. With the coveted award resting on his chest and his eyes glinting with the rare happiness, he said, All I would like to say is, teach your children music. This is Hindustan's richest tradition, even the west is now coming to learn our music. वो जो much desired award था, भारत Ratna का, उसको रखे हुए अपनी chest पर, मतलब अपनी chest के साथ लगा कर, उनकी आँखों में एक चमक थी, किसकी एक बड़ी मुश्किल से मिलने वाली खुशी की चमक थी, उन्होंने ये कहा, मैं इतना ही कहना चाहूंगा कि अपने बच्चों को music सिखाओ, ये हिंदुस्तान की बहुत richest tradition है, एक परंपरा है, बहुत ही अच्छी परंपरा है, अब तो जो west है, जो western country हैं, वो भी हमारा music सीखने आ रही है। पूरा वर्ड घूमने के बावजूद भी, जो खान साब थे, जिन्हें प्यार से खान साब कहा जाता था, वो बहुत ज़्यादा पसंद करते थे, बनारस को और दुम्राव को, ये जो दो टाउन थे, उनके लिए सबसे वंडर्फुल टाउन थे, वो बहुत ज़्यादा प के, दुनिया के, एक उनका स्टूडेंट जो एक बार चाहता था, कि वो एक शेहनाई स्कूल को हेड करें, उसको चलाएं, USA में, और स्टूडेंट ने वादा किया, प्रोमिस किया, कि वो रीक्रियेट कर देगा, किसके अट्मोस्फियर को, बनारस के, बनारस जैसा अट्मो वो बना देगा, कैसे बनाएगा, रैप्लिकेट करके टेंपल्स को, वैसे ही टेंपल वहाँ पे बना देगा, USA में, बट खान साब, आस्ट हिम, इफ वोड बी अबल टो ट्रांस्पोर्ट रीवर गंगा एस वेल, तो खान साब ने उससे पूछा, क्या तुम ट्रांस्पोर कर पाओगे, गंगा रीवर को भी, क्या गंगा रीवर को भी यहाँ ले आओगे, लेटर ही इस रिमेंबर टो हैव सेट, बाद में ऐसा याद किया जाता है, कि उन्होंने कहा था, यही कारण है, कि जब कभी भी, मैं विदेश में होता हूँ, फोरन कंट्री में होता हूँ, मैं यर्निंग करता रहता हूँ, मेरी इच्छा बने रहती है, तो सी हिन्दुस्तान, हिन्दुस्तान को देखने की, वाइल इन मूंबई, और जब मैं में मूंबई में होता हूँ, ऐ सिनक ऑफ उनली बनारस एंड दा हुली गंगा, उस समय, मैं सिर्फ बनारस के बारे में स और जब मैं बनारस में होता हूँ, मैं मिस करता हूँ, मैं मिस करता हूँ, वो यूनीक मठा को दुम राओ के, मठा हम किसे बोलते हैं, जो बटर मिल्क होता है, उसे हम मठा बोलते हैं, उस्ताद बिस्मिल्ला खान स लाइफ is a perfect example of the rich cultural heritage of India, one that effortlessly accepts that a devout Muslim like him can very naturally play the शहनाई every morning at the Kashi Vishwanath Temple, उस्ताद बिस्मिल्ला खान की जो लाइफ है, वो एक बहुत सही और perfect example है, इंडिया की इतनी भरी हुई सांस्कृतिक विरासत का, वो विरासत जो बिना किसी प्रितन के, effort के accept कर लेती है, कि एक devout Muslim, devout हम किसे बोलते हैं, जो believe करे strongly अपने religion में, वो एक devout Muslim थे, अपने religion में बहुत ज़्यादा विश्वाश रखते थे, उस जैसा person, वो बड़ा ही naturally play कर सकता है शहनाई, हर सुभे काशी विश्वानात के temple में, मतलब एक Muslim होते हुए भी, वो काशी विश्वानात के temple में, शहनाई को play करते हैं, ये इंडिया की एक बहुती rich cultural heritage है, एक विरासत है, Sanskritic विरासत है, तो यहाँ पर ये lesson end होता है, इस lesson में पढ़कर आपको पता लगी गया होगा, कि ये उस्ताद बिस्मिल्ला खान के बारे में है, उनके life के बारे में है, कि वो कहां के रहने वाले थे, कैसे वो famous हुए, उनको कौन-कौन से award दिये गए, वो कितने humble background से थे, और उन्हें एक दिन highest civilian award मिला, भारत रतना का, ये story भी first part की तरह बहुती inspiring है, I hope आपको अच्छे दरहिके से ये story समझ में आ गई होगी, अगर आपको ये video अच्छे लगी, तो don't forget to subscribe to my channel, and to click the like button, thank you.